हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज हम वर्ब का सेशन। इंग्लिश में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो है वर्ब। आखिर मैंने ऐसा क्यों कहा कि वर्ब इंपॉर्टेंट है? इसका एक रीजन है। यदि मैं आपसे ये कहूं कि आपके शरीर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है तो आपका आंसर क्या होगा? कुछ भी हो सकता है। कुछ लोग कहेंगे लंग्स, कुछ लोग कहेंगे हार्ट, कुछ लोग कुछ भी कह सकते हैं, राइट। मेरे अंदाज से हमारा शरीर जो चलता है, यदि मैं बात करूं थोड़ा अलग सेंस में, तो वो है सोल। सोल ना हो तो शरीर नहीं है, राइट। इसी की संज्ञा मैं आपको दूंगा और इसी का मैं कंपैरिजन करूंगा किसी सेंटेंस से। दोस्तों सेंटेंस में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है वो वर्ब होती है, राइट। कोई भी सेंटेंस बिना वर्ब के नहीं बन सकता संसार में। जी हां, कोई भी सेंटेंस बिना वर्ब के नहीं बन सकता। सेंटेंस कितना भी छोटा हो, सबसे शॉर्टेस्ट सेंटेंस संसार का वो भी वर्ब लेगा, और सबसे बड़े में तो बहुत ढेर सारी Verbs होंगी। तो हमें पता होना चाहिए कि वर्ब कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसी इंपॉर्टेंट चैप्टर को मैं आगे बढ़ाने के लिए आज आपसे वर्ब के वो दो काइंड डिस्कस करना चाहूंगा जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ज्यादा तो नहीं है लेकिन फिर भी हमें मालूम होना चाहिए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वो दो वर्ब। दोस्तों आपने बचपन में पढ़ा होगा वो दो वर्ब जो कहलाती हैं regular and irregular verbs, right. एक होती है रेगुलर और एक होती है irregular verbs. क्या होती हैं ये? जैसा कि इसका नाम है रेगुलर। रेगुलर का मतलब हो गया दोस्तों एक ऐसी वर्ब जो कि सामान्य रूप से डेली यूज में आती है, डेली यूज में आती भी है और उसको चेंज करने का कोई डिफरेंट फॉर्मूला नहीं होता, वो सारी की सारी सेम रूप से चेंज हो जाती हैं, उनका सेम मेथड होता है। तो जो सेम मेथड में चेंज हो जाए वही कहलाती हैं रेगुलर वर्ब। और irregular वर्ब क्या होती हैं? irregular verbs वो Verbs होती हैं जो अपनी फॉर्म्स हमेशा चेंज करती रहती हैं। वो Verbs जो अपनी फॉर्म्स को चेंज कर लें उन्हें बोलते हैं irregular verbs. आइए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। यदि मैं आपसे रेगुलर वर्ब कहूं, जैसा कि मैंने आपसे कहा रेगुलर Verbs जो अपनी सभी फॉर्मों में सेम होती हैं उन्हें बोलते हैं रेगुलर। जैसे एग्जाम्पल में मैं आपसे कहूं बेक, बी ए के ई, तो दोस्तों बेक फर्स्ट फॉर्म है। यदि हम सेकंड फॉर्म की बात करें तो baked, B A K E D, and third form भी baked, B A K E D. It means E D पे खत्म हुआ। तो रेगुलर Verbs की एक पहचान होती है, ये हमेशा ईडी पे खत्म होती हैं, इनकी सभी फॉर्म्स ईडी से बनती हैं। This is what we call regular. आइए बेक के बाद हम एक एग्जांपल और ले लेते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं चीयर, तो दोस्तों चीयर की फॉर्म क्या होगी? राइट, right, यदि आपने चीयर की फॉर्म चीयर्ड और चीयर्ड सोची है तो आप बिल्कुल सही हैं। जी हां, चीयर में भी हम लास्ट में ईडी का यूज करेंगे और जब हमने ईडी की फॉर्म लगा दी तो इट मींस ये सेकंड और थर्ड फॉर्म बन गई, चीयर्ड एंड चीयर्ड। आइए एक वर्ब और ले लेते हैं जो कि बहुत सिंपल है, जिसे हम कहते हैं डांस। तो डांस की फॉर्म क्या होगी भाई? डांस्ड और डांस्ड। सेकंड फॉर्म भी डांस्ड और थर्ड फॉर्म भी डांस्ड। तो जिनमें ईडी लग जाए वो क्या कहलाएंगी? Regular verbs. Hope so, is it clear, right? And it must be clear.
Number second, irregular verbs. दोस्तों irregular verbs में हम लोग ईडी का यूज नहीं करेंगे। Irregular verbs जो हैं वो अपनी फॉर्म्स चेंज कर लेती हैं, जैसा कि मैंने आपसे अभी कुछ देर पहले कहा था। लेते हैं एग्जाम्पल। तो irregular verbs के एग्जाम्पल में यदि मैं आपसे कहूं ड्राइव, तो गाइस ड्राइव का एग्जाम्पल क्या है? जैसे मैं आपसे कहूं ड्राइव की सेकंड फॉर्म ड्रोव, ईडी तो नहीं लगा इसमें, D R O V E drove, और थर्ड फॉर्म ड्राइवन। तो ड्राइव, ड्रोव, ड्राइवन, ये इरेगुलर फॉर्म हो गई। क्यों? क्योंकि इसमें ईडी नहीं आया और इसकी दोनों फॉर्म जो है दोस्तों अलग-अलग बनी। This is what we call drive. इसी तरह हम लेते हैं ड्रिंक, तो drink, drank, drunk, drink, drank, drunk, ये कौन सी फॉर्म हो गई? इरेगुलर फॉर्म, क्योंकि सेकंड फॉर्म इसकी क्या थी? ड्रैंक, और थर्ड फॉर्म ड्रंक। तो दोस्तों इरेगुलर वर्ब। एक और सिंपल ले लेते हैं हम लोग ईट। तो ईट की सेकंड फॉर्म क्या होगी? Ate, A T E, and third form eaten. Is it clear? Eat, ate, eaten. So hope so कि आपको रेगुलर और इरेगुलर में डिफरेंस पता पड़ा होगा और आप अब अच्छे से जान पाए होंगे। यदि कोई आपसे पूछेगा कि भाई रेगुलर और इरेगुलर क्या होती हैं तो आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। क्लियर दोस्तों? तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि रेगुलर और irregular verbs क्या होती हैं। यदि आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, and I try my best to reply you. I try my best to give you back my answers. Is it clear दोस्तों? और please don't forget to subscribe this channel, to like this channel and to share this channel to your friends everybody. So आज के लिए यहीं फिनिश करते हैं। नमस्कार।